हेलो दोस्तों, मैं Parvez, click on YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा ईमो ऐप्स का एक प्रॉब्लम के बारे में। दोस्तों, बहुत सारा आदमी का जो है IMO account डिसेबल हो गया है। आप अगर उस नंबर पे अगर दोबारा खोलना चाहते हैं तो ईमो की तरफ से जो एक sms verification होता है, तो एसएमएस में जो कोड रहता है ना, वो कोड रिसीव नहीं होता है और दोबारा उस जगह में अकाउंट बन नहीं पाता है। तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा sms receive ना होने का कारण क्या है। अगर आप एसएमएस को रिसीव करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, आप अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों, अपना जो ईमो ऐप्स है उसको ओपन करता हूँ और ओपन करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आप जो भी ईमो इस्तेमाल करते हो उस ईमो को आप ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद इधर सबसे ऊपर आपको प्रोफाइल के ऊपर जाना पड़ेगा और इधर प्रोफाइल में आके इधर आप एक ऑप्शन देख सकते हैं हेल्प एंड फीडबैक, इसके ऊपर आपको आना है। और इधर आप देख सकते हैं अकाउंट ब्लॉकेड, तो आपका अकाउंट अगर ब्लॉक हो गया तो उस जगह में एसएमएस जो है रिसीव नहीं होगा। ब्लॉक होने का कारण क्या है ये इधर बिल्कुल साफ तरीके से लिखा है, आप देख सकते हैं।
If our account has been temporarily or permanently disabled or may have a violate our community guidelines. तो आप अगर इसका कम्युनिटी गाइडलाइंस को उल्लंघन करेगा तो आपका अकाउंट जो है डिसेबल हो जाएगा। तो कम्युनिटी गाइडलाइंस इधर जो है आठ इसका कम्युनिटी गाइडलाइंस है, तो क्या क्या है इसके बारे में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। और साथ में लिखा है we encourage all imo community members to your avoid your post the following content. तो आप किसी को फॉलो कर रहे हैं तो इस तरह का जो पोस्ट है, इस तरह का जो कंटेंट वो अपलोड करता है या फिर आप देखता रहता है, उसको आप इग्नोर कर दीजिए। उसको आप कमेंट करेगा तो हो सकता है आपका अकाउंट जो है डिसेबल हो जाएगा।
ये हो गया मेन कारण। और दूसरा जो कारण है, आपको अगर कोई भी बंदा अगर रिपोर्ट मार देता है, किसी भी कारण में अगर रिपोर्ट मार देता है तो आपका अकाउंट डिसेबल हो जाता है। डिसेबल हो जाएगा तो आपका मोबाइल में दोबारा जब ईमो ओपन करने के लिए जाएगा तो कोड रिसीव नहीं होगा। तो इसका जो कम्युनिटी गाइडलाइंस है मैं आपको बता रहा हूँ। नंबर वन पे है चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन कंटेंट, उसके बाद पोर्नोग्राफी और एडल्ट कंटेंट, तो आपको इसके बारे में शायद मालूम होगा ये क्या बोल रहा है। और तीन नंबर में है जो है टेररिज्म और वायलेंट एक्सट्रीम, तो टेररिज्म के बारे में आप बोल नहीं सकता है, आतंकवादी के बारे में। उसके बाद चार नंबर पे जो है पब्लिसाइज और ऑर्गेनाइज क्राइम, तो इसके बारे में आप डिस्कस नहीं कर सकते। जो क्राइम है, गुनाह करना, ये करना, इसके बारे में आप डिस्कस नहीं कर सकते। पाँच नंबर में जो है हेटफुल स्पीच, तो हेटफुल स्पीच जो होता है आप किसी को भड़काने वाली बात कह नहीं सकता है, जो आपकी बात सुन के गुस्सा हो जाएगा या फिर दूसरे के ऊपर अटैक कर सकते हैं, इस तरह का बातें आप नहीं कह सकते। प्राइवेट इन्फॉर्मेशन किसी के साथ आप शेयर नहीं कर सकते। उसके बाद सात नंबर में जो है इम्पर्सनेशन, तो इम्पर्सनेशन जो होता है, जो किसी का चेहरा जो है मिलता जुलता है उस तरह का जो है, आप उस तरह का आदमी बन के अगर किसी के साथ धोखाधड़ी कर रहे हैं तो आपके साथ आपका अकाउंट जो है ब्लॉक हो सकता है। और उसके बाद स्पैम मैसेज, तो आप किसी को लालच दिखा रहा है, ये होगा वो होगा, इस तरह का मैसेज दिखा रहा है, इतना मिल जाएगा, इतना रुपये मिल जाएगा, इस तरह का मैसेज अगर कर रहा है तो स्पैम मैसेज के अंदर आता है। आप जिसके साथ शेयर कर रहे हैं अगर वो बंदा अगर रिपोर्ट कर देता है तो आपका अकाउंट जो है डिसेबल हो जाता है। तो आप अगर सोच रहे हैं हमने गलत किया है और इसीलिए हमारा जो अकाउंट है ब्लॉक हो गया, इसको दोबारा खोलना चाहिए, तो इधर मैसेज में लिखा है, आप देख सकते हैं, if you think we made a mistake और email, use that use at feedback at the rate imo dot I M along with your blocked phone number. तो आप अगर ब्लॉक फ़ोन नंबर को खोलना चाहते हैं तो ये जो ईमेल आईडी दिया हुआ है feedback at the rate imo dot I M, इस आईडी के ऊपर आपको एक मैसेज करना पड़ेगा। और मैसेज में क्या लिखना पड़ेगा, आपका जो इंटरनेशनल फ़ोन नंबर है उसको उस नंबर को प्लस के साथ लगाना है। जैसे इंडिया का है नाइन वन, पाकिस्तान का है नाइन टू, तो सऊदी अरब के अंदर जो भाई लोग रहता है तो सऊदी अरब का नंबर जो शुरू होता है जीरो फाइव से शुरू होता है। तो आप अगर मैसेज करना चाहते हैं तो इधर सऊदी का जो कंट्री कोड है प्लस नाइन डबल सिक्स, उसके बाद ज़ीरो निकाल देना, फाइव से शुरू करना और अपना पूरा नंबर दे देना, बीच में ज़ीरो नहीं रखने का। बीच में ज़ीरो रखेगा तो नंबर ज़्यादा हो जाएगा, आपको प्लस नाइन डबल सिक्स रखना है, उसके बाद ज़ीरो निकाल के जितना भी नंबर है वो आप दे देना, आपका नंबर बन जाएगा। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ अपना ईमेल आईडी को ओपन करके। तो ईमेल आईडी ओपन करने के बाद इधर सबसे नीचे आप देख सकते हैं कॉम्पोस्ट जो लिखा है, इसके ऊपर आपको जाना पड़ेगा। और इधर आके आप जिसको मेल भेजना चाहते हैं, जो आईडी हमने बताया feedback at the rate imo dot I M, ये वाला जो आईडी है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सब्जेक्ट में आपको लिखना है अनब्लॉक कॉन्टैक्ट। उसके बाद नीचे कॉम्प्रेस मेल में आके नंबर के बारे में आप बोल सकते हैं। तो आप ऐसा करके लिखना, प्लीज़ अनब्लॉक दिस कॉन्टैक्ट, ऐसे करके लिख लेना और उसके बाद मोबाइल नंबर दे देना। और उसके बाद आप अगर सऊदी अरब में रहता है तो सऊदी अरब में कैसा होगा मैं आपको बता रहा हूँ। ये प्लस हो गया, उसके बाद नाइन डबल सिक्स, उसके बाद जो जीरो फाइव से नंबर शुरू होता है, जीरो फाइव नहीं रखने का, आपको फाइव से शुरू करना है, जीरो फाइव ऐसे नहीं रखने का, फाइव ऐसे एक नंबर हो गया। तो उस नंबर को आप अगर मैसेज करना चाहते हैं तो इधर सेंड का आइकॉन है, इसके ऊपर टच कर देना, ये मैसेज जो है सेंड हो जाएगा।
ये आप देख सकते हैं सेंड हो चुका है। तो इस तरह से आप एक मैसेज कर सकते हैं। हो सकते हैं थोड़ा टाइम लेगा, 24 घंटा या 48 घंटा, इस तरह का टाइम ले सकते हैं। और उसके बाद आप दोबारा चेक कर लेना या फिर अपना ईमेल आईडी पे मैसेज आ सकते हैं, उसको आप चेक कर लेना। अपना जो कॉन्टैक्ट है दोबारा उसको ओपन कर दिया जाएगा और दोबारा आप IMO account को चला सकते हैं। तो दोस्तों video अगर अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करना, अगर चैनल पे नया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।